elvish yadav जो एक पॉपुलर इन्फ्लुएंसर है और यूट्यूबर है, उसको कल गिरफ्तार कर लिया गया है।
YouTuber Elvish Yadav has been arrested by the Noida police earlier today.
YouTuber Elvish Yadav को Noida पुलिस ने गिरफ्तार किया। ये गिरफ्तारी सांपों के जहर से जुड़े मामले में की गई है।
ये जो बंदा है इसके ऊपर हमारी नजर बहुत दिनों से है।
एल्विश कुछ कहना चाहोगे आप? कुछ कहोगे? हाँ?
ये अरेस्ट सही है या गलत है? क्या मनोहर लाल खट्टर जो सीएम थे पहले पर अब वो सीएम नहीं रहे, या ये अरेस्ट इसलिए है क्योंकि elvish yadav एक हिंदू है और हिंदुइज्म को प्रमोट करता है तो उसके बहुत सारे दुश्मन हैं? क्या सच्चाई है इसमें कुछ या? नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है peepoye में। elvish yadav जो एक पॉपुलर इन्फ्लुएंसर है और यूट्यूबर है, उसको कल गिरफ्तार कर लिया गया है। उसको judicial custody में डाल दिया गया चौदह दिन के। ये मामला है snake venom case का, जिसमें मेनका गांधी जो बीजेपी की एमपी भी हैं, जो कि एक एनजीओ भी चलाती हैं जिसका नाम है पीएफए, उसके अंतर्गत एक कंप्लेंट करी गई थी लास्ट ईयर। ये अरेस्ट उसी का एक फॉल आउट है। ये अरेस्ट सही है या गलत है? क्या मनोहर लाल खट्टर जो सीएम थे पहले पर अब वो सीएम नहीं रहे, क्या ये उसका नतीजा है? क्या ये अरेस्ट किसी लेफ्टिस्ट लॉबी ने करवाया है, या ये अरेस्ट इसलिए है क्योंकि elvish yadav एक हिंदू है और हिंदुइज्म को प्रमोट करता है तो उसके बहुत सारे दुश्मन हैं? क्या सच्चाई है इसमें कुछ, या ये उसी तरह का केस है जैसा Aryan Khan के साथ हुआ था, जहां समीर वानखेड़े ने उन्हें Aryan Khan जो शाहरुख खान के बेटे हैं उनको पकड़ा था और कई चार्जेस लगाए गए थे जो साबित नहीं हो पाए, और judicial custody में आर्यन भी गए थे पर बाद में रिलीज हो गए थे बेल पे। क्या ये एक धंधा बन गया है कि पॉपुलर लोगों को अरेस्ट कर लो और सुर्खियां बटोरो? इलेक्शन से ठीक पहले ऐसा क्यों हो रहा है? चलिए जानते हैं इस केस में क्या सच्चाई है, क्या झूठ है, और पूरा डिकोड करते हैं, एनालाइज करते हैं इस केस को, and then obviously my opinion कि अरेस्ट ठीक है नहीं। तो सबसे पहले snake venom case है क्या? जैसे मैंने बताया, मेनका गांधी के एक एनजीओ ने नजर रखी हुई थी। उन्होंने बोला कि जब एक elvish yadav का म्यूजिक वीडियो आया था जिसमें वो snakes को यूज कर रहा था, उसमें कोबरास थे, तभी से उन्होंने elvish yadav पे नजर रखी हुई थी क्योंकि वो जानना चाह रहे थे कि ये snakes आ कहाँ से रहे हैं, क्या ये कोई क्राइम का पार्ट तो नहीं है। और फिर उसके बाद एक प्री प्लान्ड इन्वेस्टिगेशन के थ्रू इस एनजीओ ने एक ऐसा एपिसोड रचा जिसमें उन्होंने मांग करी कि हमें snake venom चाहिए पार्टी में सप्लाई करने। कहा जा रहा है कि elvish yadav ने वो ऑर्गेनाइज किया, उसने कॉन्टैक्ट्स दिए और वो अरेंज हुआ snake venom.
ये यहाँ पर तुमने जो एल्विश भाई के करते हो वहां कैसे ले जाते हो फिर?
वहां पे क्या है, उनका प्रोग्राम रहता है फॉरेनर टाइप का, तो जो उनका बुक करता है ना उनकी ही हेडिंग रहती है हमारी।
अच्छा। भाई ऐसा है ना, वो फिर आदमी बड़े आदमी भी तो है ना एल्विश भाई, उनके हाथ कौन डालेगा?
हाँ, बड़े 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 आदमी उ, आ, उन उनका फिर कांटेक्ट भी तो देखो ना कितना वो है भी है।
हाँ, हाँ।
वो उनका ही मतलब वो रहता है तो उनके वहाँ तो पुलिस वाले भी नहीं आते ना जब हम प्रोग्राम करने जाते हैं छतरपुर में।
भाई बड़े आदमी है आज दुनिया डरती है।
हाँ अब फिर कांटेक्ट है सबको पता भी इस टाइप का प्रोग्राम हो रहा है लेकिन ज्यादा टाइम का वो नहीं कराते वो भी तीस पैंतीस मिनट का ही प्रोग्राम कराते हैं उसके बाद पैकअप और सबसे पहले हमारी टीम को ही अलविदा बोलती है वो।
हाँ हाँ।
उसके बाद elvish yadav ने सोशल मीडिया पे आकर बोला कि ये केस फेक है, उसको गलत फंसाया जा रहा है। और अब after police has done thorough investigation, उस पर कुछ अरेस्ट हुए थे, उन लोगों से बात करने के बाद पुलिस को कुछ एविडेंसेस मिले elvish yadav के अगेंस्ट, और अब उसको इसलिए ही गिरफ्तार करके उसको कोर्ट के सामने पेश किया गया और मजिस्ट्रेट ने उसको 14 डेज की judicial custody में डाल दिया, जिससे आगे ये प्रोसीजर्स पूरे हो पाए और सारी तहकीकात हो पाए, सारी बात पता चल पाए। और guys, judicial custody is not a criminal punishment, it's not a sentence by the magistrate. तो इन दोनों में कंफ्यूजन ना हो, बिकॉज कई लोग, अ, जिनका काम ही होता है सोशल मीडिया पे चीज़ों को उछालना, वो स्टूपिड ट्वीट्स करते हैं, वो स्टूपिड वीडियोस बनाते हैं, वो स्टूपिड पोस्ट करते हैं, जिससे वो अपना एजेंडा पूरा कर सकें। तो इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हम पहले ये समझें कि judicial custody क्या होती है और सेंटेंस, क्रिमिनल सेंटेंस क्या होता है। तो judicial custody जस्ट मजिस्ट्रेट की कस्टडी होती है, मजिस्ट्रेट अपनी कस्टडी में ले रहा है, ये पुलिस की कस्टडी में नहीं होता। और ये इसलिए किया जाता है जिससे कोई भी प्रॉब्लम ना हो, वो अपीयरेंसेस हो पाए टाइमली और उस बंदे को भी कोई हरासमेंट ना हो पब्लिक से, इसलिए judicial custody होती है। Aryan Khan की judicial custody इनफैक्ट बहुत ज़्यादा थी, उसके बाद उनको रिलीज़ कर दिया गया। तो नोवेयर आप किसी को क्रिमिनल नहीं बोल सकते अनलेस एंड अनटिल उसको मजिस्ट्रेट ने सेंटेंस किया है। तो अगर कोई सोशल मीडिया पे बोल रहा है तो वो भी एक गलत चीज़ है, वो डेफेमेशन में आता है और उसके भी अपने implications होते हैं, लीगल implications. अब आते हैं कि कुछ allegations जो हैं snake venom case में वो क्या हैं। तो allegations हैं कि elvish yadav ने इन कोबराज, इन पाइथन्स, इन snakes को यूज करा अपने म्यूजिकल वीडियो में। देखिए, कोई भी इंडेंजर्ड स्पीशीज है, कोई भी स्पीशीज जिसको आप प्रोटेक्ट कर रहे हो, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत आप ऐसा नहीं कर सकते, नंबर वन। नंबर टू, अगर आप snake venom प्रोड्यूस कर रहे हो तो वो तो और खतरनाक क्राइम है। एक, ये एडिक्शन बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है लोगों के लिए। और दूसरा, अगर आप एक कोबरा या पाइथन का वेनम निकालते हो तो वो वेनम जो होता है वो उस कोबरा के लिए वो डाइजेस्ट, फूड डाइजेस्ट करने के लिए होता है, और वो, अगर वो वेनम निकाल दिया जाता है तो वो सर्वाइव नहीं कर सकते, बिकॉज वो, वो खाना पचेगा नहीं, खाना खा नहीं पाएंगे और मर जाएंगे। और ये, ये गलत है, मॉरली भी बहुत गलत है, और ये एक क्राइम भी है India में, ये इलीगल है। तो मेनका गांधी के जो एनजीओ है which is PFA, people for animals, उसने अगर इस बारे में कंप्लेंट करी है तो कुछ गलत नहीं करा, पहला तो मैं ये बोलूंगा। पर प्रूफ क्या होता है यहाँ, ये सामने दिख रहा है कि म्यूजिक वीडियो में elvish yadav ने वो snakes यूज किए, तो वहां वो गलत है, वो क्राइम का पनिशमेंट अलग है। पर उसने वो वेनम सप्लाई किया, He is the main guy behind supplying venom, ये प्रूव नहीं हुआ है। और जब तक वो प्रूव नहीं होता तो आपको समझ में आना चाहिए कि उसकी जो सिवियरिटी है वो कितनी ज्यादा है। और ऐसा वो पाया जाता है अगर वो snake venom supply कर रहा है तो एक तो एडिक्शन, ड्रग एडिक्शन, दूसरा अगर आप ऐसा कर रहे हो तो आप एक्चुअली एक वाइल्ड लाइफ को एंडेंजर कर रहे हो, जो कि I think बहुत सीरियस अपराध है। ये elvish yadav ने खुद कबूला भी है, जो मेरे को सुनने में आ रहा है। दूसरा क्राइम है ड्रग सप्लाई करने का, जिसके चलते NDPS Act भी लागू हो जाती है, narcotic drugs and psychotropic substances act. बहुत सिवियर एक्ट है ये और इसकी पनिशमेंट बहुत सिवियर हो सकती है, 10 से 20 साल तक की जेल हो सकती है। तो ये मामला बहुत संगीन है, पर यह भी प्रूव नहीं हुआ है। पुलिस ने एविडेंसेस के बारे में भी बोला है कि जो सैंपल्स, जो लैब टेस्ट हुआ और जो सैंपल्स मिले थे पार्टी से, उसमें कोबरा और क्रेट वेनम पाया गया है, पर वो elvish yadav ने सप्लाई किया है नहीं, ना उस पर कोई स्टेटमेंट है, ना कोई evidence अभी तक पब्लिक आई में है। देखिए, कई बार judicial custody में लोगों को इसलिए भी डाला जाता है जिससे आपको पूरे नेक्सस का पता चल पाए। इनफैक्ट Aryan Khan को भी डालने का मेन मकसद यही था। जब समीर वानखेड़े ने Aryan Khan, जो शाहरुख खान के बेटे हैं, उनको जब पकड़ा तो कई लोग ये भी बोल रहे थे कि उनके थ्रू उस नेक्सस का पता चल सकता है। तो कई बार जो judicial custody होती है वो इसलिए नहीं होती because आपको लगता है वो अपराधी है, पर शायद वो आपको हेल्प कर सकता है through a series of investigation, series of question and answers, series of court procedure, जिससे आपको पूरे नेक्सस के बारे में पता चल सके। तो वहां एक स्ट्रॉन्ग कड़ी elvish yadav हो सकता है। और अगर elvish yadav यहाँ पुलिस की मदद करता है, इस प्रोसीजर में मदद करता है, और शायद उसका अगर डायरेक्ट लिंक ना हो पर उसके पास कॉन्टैक्ट्स हो, उसके पास उस नेटवर्क का कहीं ना कहीं रीच हो, तो वो कहीं ना कहीं इस मामले में इस नेक्सस का पता लगाने में बहुत मदद कर सकता है। तो मैं इसको ऐसे भी देख रहा हूँ, कोई भी अरेस्ट हो जाता है इसका मतलब ये नहीं होता कि वो घंघोर अपराधी है, स्पेशली जब वो प्रूव नहीं हुआ है उसका क्राइम अभी तक। Aryan Khan के केस में भी सब लोग उछल के, सब लोगों ने वीडियोस बनाए, पर बाद में पता चला Aryan Khan का कोई इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं था, जबकि उस पर भी ऐसे ही चार्जेस लग रहे थे कि एलिगेशंस लग रहे थे कि भाई वो सप्लाई करता है, वो पार्ट है इस नेटवर्क का, क्योंकि स्टार्ट ऐसे ही होती है चीज, नहीं तो आप कैसे judicial custody भी मांगे, कैसे अरेस्ट भी करेंगे, तो पुलिस को ये बताना पड़ता है। पर उसमें कितना ट्रूथ है और वो जो एविडेंसेस है कितने स्ट्रॉन्ग है वो अभी तक नहीं पता चला है। Aryan Khan को बाद में बेल मिल गई थी और इनफैक्ट समीर वानखेड़े जो आईआरएस ऑफिसर इस केस में थे या एनसीबी ऑफिसर थे नारकोटिक्स ब्यूरो के, उनको बाद में उन पे मनी लॉन्ड्रिंग का केस हुआ, ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग का केस किया और ये भी बड़ी कंट्रोवर्सी उछली थी कि एसआरके से उन्होंने 25 करोड़ मांगे। We know in the world of corruption कई लोग ऐसे अरेस्ट इसलिए भी करते हैं because probably they are interested in some other thing. और जैसा भी इलेक्टोरल बॉन्ड स्कैम का चल रहा है सारा मामला, और जिसपे मैंने बताया कि कैसे करप्शन हो सकता है इससे अपने पिछले वीडियो में जो आप देख सकते हैं, you you never know किस इंस्ट्रूमेंट को आप कैसे यूज कर रहे हो, क्योंकि ये बड़ी अजीब सी बात है। हमारा सिस्टम देखिए ना कैसा है, जैसे ही मनोहर लाल खट्टर की सीएम की कुर्सी गई तभी एकाएक elvish yadav arrest हो गया। तो हमारा सिस्टम क्या बताता है आपको, यहाँ लोगों के पर्सनल एजेंडाज भी चलते हैं और लोगों की पर्सनल रेपो नेटवर्किंग भी चलती है। क्या सही है गलत मुझे नहीं पता, पर मैं इतना जरूर बोलूंगा अपने ओपिनियन में, अपने एनालिसिस के थ्रू कि आपको वेट करना चाहिए इस judicial custody के खत्म होने का। एंड ऑब्वियसली अगर elvish yadav ने बस इन snakes को यूज किया था, I am sure उसको पनिशमेंट इतनी स्ट्रांग नहीं मिलेगी। गलतियां होती हैं, आपको कई बार पता नहीं होता, पर अगर वो सप्लाई कर रहा था वेनम तो ये घंघोर अपराध है और उसको पनिशमेंट जरूर मिलनी चाहिए, पर यह स्टैब्लिश होना भी बाकी है। तो कंक्लूजन पे मत पहुंचिए, इस वीडियो को शेयर करिए जिससे और लोग अवेयर हो सके कि मामला अभी कहां अटका पड़ा है।
गाइस, अभी अभी ये वीडियो बनाते बनाते मेरे पास एक न्यूज़ आई है जिससे साफ पता चल रहा है कि elvish yadav ने कबूल लिया है कि वो snake venom supply करता था। अभी पुलिस ने पुष्टि नहीं करी है पर न्यूज़ सोर्सेज बता रहे हैं, और अगर ये सही है तो इसमें अब कुछ नहीं रहेगा। जैसे मैं आपको पहले बोल रहा था, अगर वो यूज़ कर रहा है उसको एक म्यूज़िक वीडियो में वर्सेस अगर वो सप्लाई कर रहा है तो पूरा मामला ही चेंज हो जाता है, पूरा केस चेंज हो जाता है। तो जहाँ तक यूज़ करने की बात थी म्यूज़िक वीडियो में गलती आपसे हो सकती है, उसकी पनिशमेंट इतनी नहीं होती। पर अगर आप सप्लाई करते थे और उससे पैसा कमा रहे थे, ऐसा पैसा किस काम का है यार। और इसकी इम्प्रिजनमेंट बहुत ज़्यादा खतरनाक है, सात साल मिनिमम, दस से बीस साल भी हो सकती है, डिपेंड्स कर, दस से बीस साल भी जा सकती है, डिपेंड करता है कि अब कोर्ट में क्या सुनवाई होती है। अभी judicial custody में है और प्रॉबेबली वहाँ एल्विश ने मुंह खोला, वहाँ जिस तरह के सवालात हुए होंगे, पुलिस के पास पहले ही एविडेंसेस थे जैसे वो बोल रहे थे, तो means this case has been confirmed as a case of drug supply. पहली तो बात है कि ये ड्रग एडिक्शन आप किसी भी तरह से इस पूरे प्रोसेस में अगर किसी वजह से भी, किसी तरह से भी अगर आप सक्रिय हैं एक ऐसी चीज़ में जिससे किसी को ड्रग एडिक्शन हो सकता है इतना डेंजरस, तो ये तो वैसे भी बहुत गंभीर अपराध है और आपने कबूल लिया है कि आप सप्लाई कर रहे थे, तो मतलब आप इस प्रोसेस का पार्ट हो, इस चेन का पार्ट हो, किस लिए? बस पैसा कमाने के लिए। ये बहुत ज़्यादा अशोभनीय है। और कितना भी पॉपुलर इन्फ्लुएंसर हो, कोई भी यूट्यूबर क्रिएटर हो, कोई भी सेलिब्रिटी हो, कोई भी लॉ से बड़ा नहीं है। तो जितने भी लोग जो एल्विश को अपना भाई मानते हैं, दोस्त मानते हैं, उसको फॉलो करते हैं, तो मैं बस आपको इतना बोलूंगा कि ये चीज़ डिफेंड करने लायक नहीं है। आप ड्रग सप्लाई कर रहे हो, इसको कैसे जस्टिफाई करो, इसको don't don't have to defend it. But मैं बस मैं बस ये बोलूंगा कि उसकी माता के लिए प्रे करिए। उसकी मॉम जो है वो बहुत प्योर हार्टेड और प्योर सोल है। It's so heartening to, it's so difficult to even digest this fact कि उन पे क्या गुजर रही होगी जब वो दरवाजे पे एल्विश की राह टक रही होंगी। It's very difficult for the parents. और uh, जैसे मैंने बोला, लॉ सबके लिए समान है और अगर ऐसा है तो सज़ा मिलनी चाहिए। I hope इससे बहुत सारे और लोगों को सीखने को मिले, क्योंकि बहुत सारे लोग तीस मार का बन रहे हैं सोशल मीडिया पे आज की डेट में। ऑनलाइन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो रही हैं, वायलेंस प्रमोट हो रहा है। I believe ये एग्जाम्पल है कि आपको क्या नहीं करना चाहिए सोशल मीडिया पे। If you are a content creator, create content, don't create violence. और अगर इन्फ्लुएंस क्रिएट करना है तो अच्छा इन्फ्लुएंस क्रिएट करिए। मैंने पहले भी जब मैक्सन पे उसने हाथ उठाया था, मैंने उसको भी कंडेम किया था और मैंने माफ़ी भी मांगी थी कि I am sorry, मेरी भी गलती है, because sometimes you defend people and give them benefit of doubt कि बंदा सीखेगा। पर इस तरह के अपराधों को तो आप माफ़ नहीं कर सकते। और थोड़ा सा एम्पैथी रखिए उन माँ बाप के लिए, उस माँ के लिए जो कि शायद घर पे वेट कर रही है अपने बेटे की। थोड़ा सा सेंसिटिव हो जाइए। अगर आपको मेरे वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हो, कुछ वैल्यू मिली हो, तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं एक thanks का बटन दबा के। नहीं तो आप इस वीडियो को बस शेयर भी कर लें तो बहुत सपोर्ट होगा। आप सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ऐसे डेली वीडियोस के लिए on the trending topics and what needs more decode and analysis, जिससे जो सही है वो आप तक पहुंच सके, ना कि रूमर्स, ना कि स्टुपिडिटी। आप देख रहे हैं peepoye, मैं हूं Akassh, अब कुछ नहीं छुपेगा।